महाराष्ट्र में एक बार फिर से महाराष्ट्र के सीएम Uddhav Thackeray की मुश्किलें बहुत ही भयानक तरीके से बढ़ना शुरू कर दी हैं। Uddhav Thackeray को एक बार फिर से एक बहुत ही बड़ा झटका लगा है और इस बार ये जो झटका दिया गया है वो किसी और के द्वारा नहीं बल्कि अन्ना हजारे के द्वारा दिया गया है। समाज सेवी अन्ना हजारे क्या अब महाराष्ट्र के Uddhav Thackeray सरकार को गिराने में कोई अहम भूमिका निभाने वाले हैं? ये सवाल इसलिए है क्योंकि लंबे अरसे से खामोशी ओढ़े अन्ना ने रविवार को अचानक अपनी चुप्पी तोड़ते हुए महाराष्ट्र सरकार को चेतावनी दी है कि वो या तो लोकायुक्त कानून बनाएं या फिर सत्ता से बाहर होने की तैयारी कर लें। सीधे सीधे ये धमकी दी गई है अन्ना हजारे के द्वारा कि अगर वो चाहे लोकायुक्त कानून बना देते हैं तो ठीक है, अगर उसके लिए वो रेडी नहीं है तो वो जो है सत्ता छोड़ने के लिए रेडी हो जाएं, क्योंकि अब उनकी सरकार जल्द ही गिरने वाली है। इसके लिए उन्होंने पूरे प्रदेश में जन आंदोलन छेड़ने की तैयारी लगभग पूरी कर ली है। लिहाजा सियासी गलियारों में ये कयास भरे सवाल उठ रहे हैं कि इतना बड़ा आंदोलन शुरू करने के लिए बीजेपी उन्हें जो है पर्दे के पीछे से मदद कर रही है। मतलब कि ये भी सवाल उठाए जा रहे हैं कि अन्ना हजारे जो कि एक बड़ा आंदोलन करने वाले हैं महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ में, अब उसको जो है सपोर्ट किया जा रहा है बीजेपी की तरफ से, क्योंकि आप देख रहे होंगे पिछले कुछ टाइम से बीजेपी ने अपनी पूरी भरपूर कोशिश की Uddhav Thackeray सरकार गिराने की, लेकिन किसी न किसी वजह से महाराष्ट्र के सीएम Uddhav Thackeray ने अपनी सरकार बचा ही ली। चाहे वो बात की जाए दो मंत्रियों की लेकर, दो मंत्रियों की गिरफ्तारी के लेकर, चाहे हनुमान चालीसा के लेकर बात किया जाए या जो है मस्जिदों के ऊपर से लाउड स्पीकर हटाने को लेकर, लेकिन सारे के सारे विवाद उठे तो काफ़ी तेज़ी से, लेकिन उसी तरह से शांत भी हो गए, जिसको लेकर बाद में महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लागू भी करने को लेकर बात की गई, लेकिन वो भी पॉसिबल नहीं हो पाया। तो अब जो है ये आंदोलन शुरू होने के बाद एक बहुत ही बड़ा चेहरा महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ में सामने आ सकता है और वो है अन्ना हजारे। बीजेपी के पास में एक बहुत ही बड़ा चेहरा है और ये है अन्ना हजारे। अगर अन्ना हजारे ने यह आंदोलन शुरू कर दिया तो इस आंदोलन में लोग भी उनका सपोर्ट करेंगे। अगर ऐसा होता है तो हो सकता है कि महाराष्ट्र के सीएम Uddhav Thackeray की आने वाले टाइम पे मुसीबतें और भी ज़्यादा बढ़ जाएं, या जैसा कि उनके द्वारा दावा किया जा रहा है कि उनको जो है अपनी कुर्सी भी छोड़नी पड़ेगी, तो हो सकता है कि ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।